नमस्कार दोस्तों, आज के इस खूबसूरत दिन में मैं आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आप ये पता करना चाहते हैं कि आज निफ्टी गैप डाउन क्यों खुला, क्यों वो नीचे की तरफ गया और दोस्तों उसके बाद उसके अंदर रिकवरी किस तरीके की आई और लास्ट के मार्केट के डेटा को, जो पिछले चार घंटे का डेटा होगा, उस डेटा को हम लोग कैसे देख कर चल रहे हैं, तो ये मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर बता कर चलूँगा। मुझे चाहिए होंगे आपके गिनती के पंद्रह मिनट जो डेडिकेटेड होने चाहिए। आप अपने दिमाग से बाकी सारी बातें निकाल दीजिए और मेरे एनालिसिस को बहुत ध्यान से देखिए। मैं एक एक डेटा पॉइंट आपके साथ में क्लियर करता हुआ चलूँगा और उम्मीद करके चलता हूँ ये आपको मजबूर कर देगा इस वीडियो को आते ही देखने के लिए। तो दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, मैं हूं एक सेबी रजिस्टर्ड रिसर्च एनालिस्ट और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि जिस तरीके के डेटा को मैं ऑब्जर्व करके चल रहा हूं अपने क्लाइंट्स को रिकमेंडेशन देने के लिए, मेरे स्टूडेंट्स, मेरे फ्रेंड्स, मेरे फैमिली मेम्बर्स और आप भी उस डेटा को ज़रूर एसेस कर पाएँ, रीड कर पाएँ और समझ पाएँ। और मार्केट में अगर किसी भी तरीके का कोई निवेश करना चाहें तो अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से सलाह मशवरा करने के बाद ही आप मार्केट में किसी तरीके का कोई डिसीजन लें। तो दोस्तों, इस एनालिसिस को शुरू करता हूँ। दोस्तों, यहाँ अगर आप निफ्टी को देख के चलेंगे तो दोस्तों आज मार्केट खुलता है गैप डाउन और दोस्तों ये जो गैप डाउन मार्केट है पंद्रह मिनट के अंदर ही रिकवर हो जाता है। सत्रह चार सौ उनहत्तर के नीचे मार्केट खुला, सत्रह हज़ार पाँच सौ चालीस पर इसकी ओपनिंग है और दोस्तों लो बनाता है सत्रह चार सौ उनतीस का। ऐसा लगा कि मार्केट पार्टिसिपेंट को इससे बढ़िया मौका नहीं मिल सकता था अपने उन शॉर्ट्स को कवर करने का जो वो कॉल्स के अंदर क्रिएट करके गए थे, जो वो फ्यूचर के अंदर क्रिएट करके गए थे और कुछ लोग जो मार्केट के अंदर इस एंट्री में मिस हो गए थे उन्होंने इस जगह पर बाइंग करने के मौके को भी नहीं छोड़ा होगा। दोस्तों, ऐसा मैं कह पा रहा हूँ उसके पीछे की वजह है, मैं देखिए किसी ब्रोकर को कभी भी एंडोर्स नहीं करता और मैं किसी भी ब्रोकर को प्रमोट भी नहीं करता, लेकिन जहाँ से मैं डेटा ऑब्जर्व कर रहा हूँ वहाँ से डेटा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। मेरे पास ये आस्था का पे मैं हीट मैप्स को देखता हूँ, ये बहुत फास्ट अपडेट होता है और ये मुझे बहुत पसंद भी है। तो दोस्तों, यहाँ मैंने अपनी आंखों के सामने मार्केट को लाल से हरा होते हुए देखा। ये सब कुछ इतनी फास्ट हुआ कि मैं इस डिसीज़न पर आया और मैंने मेरे क्लाइंट्स को सजेस्ट किया कि भैया अपनी कॉल की पोजीशन जो हमने शॉर्ट की हैं जल्दी से क्लोज़ कर दो, जो भाव मिलता है उस भाव पे क्लोज़ कर दो। और दोस्तों हमने प्रॉफिट के अंदर अपनी उन पोजीशंस को क्लोज़ किया। तो ये मेरा DISCLAIMER भी आप लोग जान लीजिए। दोस्तों, इसके बाद मार्केट के अंदर आती है रिकवरी और रिकवरी के अंदर हैवी वेट्स का पार्टिसिपेशन विजिबल था। बजाज फाइनेंस को देख लीजिए, एम एंड एम को देख लीजिए, एस बी आई लाइफ को देख लीजिए, अडानी पोर्ट्स को देख लीजिए, हिंदुस्तान यूनिलीवर को देख लीजिए, नेस्ले इंडिया को देख लीजिए, बजाज फिनसर्व को देख लीजिए। मतलब ये पूरी लाइन अगर आप देख के चलेंगे तो ये लाइन आपके पास में, ये पूरी की पूरी लाइन जो एक्सिस बैंक से लेकर एम एंड एम तक है मोर देन वन परसेंट की रिकवरी मार्केट के अंदर दिखाती है। और दोस्तों मार्केट में जो लेगार्ड थे इनको कभी मत भूलना, क्योंकि मौके पे कौन साथ रहा और कौन साथ छोड़कर निकल गया, ये बात हमेशा याद रखने वाली होती है। दोस्तों यही चीज़ मैं अगर आपको बताता हूँ, इसको जाकर अगर आप सिंगापुर निफ्टी के ऊपर इस चार्ट्स को देखोगे और आप जाकर रीड करोगे तो आपकी समझ में मेरी बातें बहुत ध्यान से आएंगी। वन डे का मैंने टाइम फ्रेम लगाया है। दोस्तों ये वो जगह थी जहां मार्केट में मार्केट पार्टिसिपेंट्स ने ऑब्जर्व की एक बड़ी कंसोलिडेशन, और इस कंसोलिडेशन के पीछे जो मेन रीज़न था मार्केट पार्टिसिपेंट का इस जगह से एक बड़ा सेल ऑफ का देखना, मतलब ये जगह एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करती थी और एक बार, दो बार, तीन बार इस रेजिस्टेंस को तोड़ने की कोशिश की, पीछे भी कई बार इसको तोड़ने की कोशिश की गई और दोस्तों अभी रिसेंटली इसको फिर एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार इस रेजिस्टेंस को हटाने की कोशिश की गई। दोस्तों हम ये बात नोटिस कर पा रहे हैं कि मार्केट में एक बड़ी कंसोलिडेशन के बाद मार्केट इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के लिए यहाँ से गया और मार्केट पार्टिसिपेंट ये बात जानते हैं कि इस जगह के रेजिस्टेंस को हटाना उनके लिए किसी भी रैली को लाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो जिन लोगों ने इस जगह पर ट्रिगर किया उन लोगों को कि भैया यहाँ से बेच के निकल जाओ, आज तो हम खरीद लेंगे, इसके बाद हम भी नहीं आएंगे, उन्होंने भर भर के बेचा। और दोस्तों इस जगह के अंदर अब आप ही समझिएगा, जितनी ज़्यादा सेलिंग इस जगह पर आएगी ये जगह उतनी ज़्यादा रेजिस्टेंस हटेगा और उतनी स्ट्रॉन्ग भी बनेगी। तो क्या मार्केट पार्टिसिपेंट मार्केट के लिए बुलिश हैं? तो दोस्तों मेरा इस बारे में आपसे कहना सिर्फ यही है कि देखो मेरे भाई, मार्केट के नीचे गिरने की जो वजह थी वो ये थी कि मौसम है सर्दी का, तो नहाओगे तो आप भी गर्म पानी से, ऐसा तो है नहीं कि सर्दियों में आप ठंडे पानी का इस्तेमाल करोगे। तो दोस्तों बेशक मार्केट पार्टिसिपेंट्स इंडिया की ग्रोथ स्टोरी को लेकर बुलिश हैं और मार्केट के लिए बियरिश नहीं भी हैं, लेकिन वो प्रिकॉशंस बिल्कुल लेके चल रहे हैं, वो अपनी पोजीशंस को एडजस्ट करके चल रहे हैं। अगर उन्होंने किसी जगह पर स्टॉक्स को बाय कर रखा है तो वो ऑप्शंस के सहारे से अपने उन पोजीशंस को डिफेंड भी कर रहे हैं, नीचे आकर अपने प्रॉफिट को बुक भी कर रहे हैं और वो अपनी पोजीशंस को एवरेज भी कर रहे हैं। ऐसा हम लोगों ने इन स्टॉक्स के अंदर देखा। वरना दोस्तों अगर ये सचमुच की बाइंग ना होती तो इन स्टॉक्स को इतना महंगा अगर कोई ना खरीदता तो कैसे इनके अंदर एक एक परसेंट, दो दो परसेंट, तीन तीन परसेंट, चार चार परसेंट के मार्केट के अंदर चेंज आए होते। तो दोस्तों मेरी किसी तरीके की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेकिन मैं डेटा आपके साथ ईमानदारी से शेयर करके चलता हूँ जैसा मैं सोच कर चल रहा हूँ। तो दोस्तों यही चीज़ जब मैं ऑब्जर्व करता हूँ जाकर आज निफ्टी के ओपन इंटरेस्ट में, तो मुझे यही जानने मिलता है कि सत्रह चार सौ उनहत्तर के पास मतलब सत्रह पाँच सौ पर मार्केट पार्टिसिपेंट ने इसे एक अपॉर्चुनिटी की तरह समझा और आज मार्केट में सत्रह पाँच सौ पर सबसे बड़ी पुट राइटिंग हमने ऑब्जर्व की। अब मैं इसे पुट राइटिंग क्यों मान के चल रहा हूँ, इसको पुट बाइंग क्यों नहीं मान के चल रहा, उसका रीज़न मैं आपको बताना चाहूँगा। देखो दोस्तों, इसके बाद ये सारी की सारी पुट एक्टिव हो जाती हैं और इनको काउंटर करने के लिए किसी तरीके की कोई कॉल राइटिंग हमें सिग्निफिकेंट दिखाई नहीं देती है। तो मेरे अकॉर्डिंग ये एक बड़ी पुट राइटिंग थी जो मार्केट पार्टिसिपेंट ने की। तो यहाँ इसी तरीके से हमारे सामने अगर हम लोग कॉल राइटिंग को ऑब्जर्व करते हैं तो ये सत्रह आठ सौ के बाद से कॉल राइटिंग होनी शुरू हो जाती है और दोस्तों ये एक सिग्निफिकेंट कॉल राइटिंग है। तो जिसकी वजह से मार्केट का अगर मैं सेंटर ढूंढने की कोशिश करता हूँ तो वो मुझे यहाँ कहीं सत्रह छः सौ पचास से थोड़ा सा आगे अगर मैं आऊँगा तो सत्रह छः सौ पचास पुट, सत्रह छः सौ पचास कॉल से थोड़ा सा आगे अगर मैं आऊँगा तो सत्रह सात सौ और इसके बाद अगर मैं आऊँगा तो सत्रह सात सौ पचास, तो सत्रह छः सौ पचास से सत्रह सात सौ पचास के बीच में एग्जैक्टली ये वो जगह है जहां मार्केट पार्टिसिपेंट्स की कॉल साइड, मार्केट पार्टिसिपेंट की पुट साइड कहीं ना कहीं एक सेंटर बनाती है और मार्केट का जो सेंटर इस समय पर बनता है वो कहीं पर सत्रह छः सौ पचास के आसपास का निकल कर आता है। मेरी ऑब्जर्वेशंस ये कहती हैं और दोस्तों इनको भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो, ये धीरे धीरे करके चेंजेस होते रहते हैं। तो मार्केट पार्टिसिपेंट जो अपनी पोजीशंस बनाकर चल रहे होंगे, इस डेटा को देखकर तो बिल्कुल ऐसे ही लगता है कि उनकी पोजीशंस रेंज बाउंड हैं और वो मार्केट को रेंज बाउंड मान के चल रहे हैं, वो किसी न्यूज़ का इंतज़ार कर रहे हैं। क्या मार्केट इस न्यूज़ के बाद एक बड़ा मोमेंटम गेन करेगा? तो दोस्तों बहुत कुछ डिपेंड करता है इस बात के ऊपर कि मार्केट पार्टिसिपेंट ने एक बड़ी रेंज के अंदर कंसोलिडेट किया और इस रेंज को एक भी बार ब्रेक नहीं होने दिया। एक बार ये रेंज ब्रेक होती है तो अगली बार एक बहुत बड़ा गैप अप भी हमें, एक बहुत बड़ा मूव भी हमें देखने को मिलता भी है। दोस्तों एग्जैक्टली आज भी अगर हम लोगों ने देखा कि मार्केट ने इस रेंज को टेस्ट किया तो यहाँ से एक बड़ी रिकवरी हमें देखने को मिलती है। अब दोस्तों इस रिकवरी के अंदर डाउट किस बात का है? तो दोस्तों इस रिकवरी के अंदर डाउट सिर्फ एक ही बात का निकल के आता है कि यार इस कैंडल ने इस कैंडल के केवल बीच को ट्राई किया तो कहीं ना कहीं ये सेलिंग के अंदर छुपी हुई बाइंग है, मतलब ये एक बुलिश हरामी पैटर्न बनता है। दोस्तों क्या इस कैंडल ने इसको क्रॉस करने की कोशिश की? तो हमारा ये कहना है कि यार अच्छी खासी बाइंग के बाद भी ये इसके हाई को क्रॉस नहीं कर पाया। तो बहुत सारी जगह पर ऐसा ही देखने को मिलता है कि शायद आज मार्केट में जो शॉर्ट्स बने थे ये वो शॉर्ट्स हैं जो कवर हुए होंगे और ये कोई बहुत बड़ी बाइंग इस समय पर नहीं है, मतलब इतनी बड़ी बाइंग नहीं है कि जिसकी वजह से मार्केट के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा बुलिश हो जाएं। दोस्तों जब मैं इस डेटा को चेक करने के लिए मैं जाता हूं एनएसई की वेबसाइट पर तो मेरे को ऐसा लगता है कि जो मैंने सोचा वही सही है, क्योंकि दोस्तों अगर मैं एफ आई और एफ पी आई के 19 सितंबर के डेटा को देख कर चलता हूं तो 18,217 करोड़ की बाइंग सत्रह नौ सौ पचास की करोड़ की सेलिंग के बाद बनती है।
जो एफ आईज़ की एक पोजीशन 312 करोड़ की ओपन कर कर जाती है। तो एग्जैक्टली मतलब इतनी बड़ी बाइंग करने के लिए इन्होंने इतनी बड़ी सेलिंग भी कर डाली है। अब दोस्तों डी आईज़ को अगर आप देख के चलेंगे तो क्या उनका पार्टिसिपेशन आज था? तो जवाब ये निकल कर आता है कि 18,217 करोड़ की इतनी बड़ी बाइंग में आप ये देखेंगे डी आईज बेचारे केवल पाँच हज़ार सात सौ अड़तीस मतलब वन थर्ड पोजीशन ही बाय कर कर गए और सत्रह हज़ार नौ सौ पचास पाँच करोड़ की अप्रॉक्सीमेट सेलिंग के अंदर आज डी आईज ने पाँच हज़ार आठ सौ तैंतीस करोड़ की पोजीशन को ही केवल शॉर्ट किया, मतलब चौरानवे पॉइंट छः आठ करोड़ की अप्रॉक्सीमेट उनकी ये पोजीशंस हैं जो मार्केट के अंदर वो अपनी क्लोज कर कर गए हैं। तो कहने का मतलब ये निकल कर आता है कि डी आईज भी मार्केट को लेकर बहुत ज़्यादा बियरिश नहीं है, एफ आईज भी मार्केट को लेकर बहुत ज़्यादा बियरिश नहीं दिखाई देते। क्या ये मार्केट में बहुत ज़्यादा बुलिश हैं? इन दोनों की पोजीशन को देखकर तो ऐसा ही लगता है कि मार्केट के अंदर इन दोनों की जो पोजीशंस हैं वो कुछ ऐसी हैं कि ये केवल मार्केट को कंसोलिडेट करता हुआ या रेंज बाउंड करता ही महसूस कर कर चल रहे हैं। देखो दोस्तों, मेरे एक पब्लिकेशन को गूगल ने अप्रूवल दे दिया है। मेरा जो एनालिसिस है अब वो गूगल न्यूज़ के अंदर रिप्रेजेंट किया जाएगा। और दोस्तों हम इसके लिए काफ़ी एफर्ट्स डाल रहे थे, तो मेरे पब्लिकेशन का नाम रहेगा SEBI registered research analyst Gaurav Sharma. तो मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग मुझे ज़रूर प्रमोट कीजिएगा। आप गूगल न्यूज़ में जाकर SEBI registered research analyst Gaurav Sharma को ढूंढिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर मेरा एनालिसिस पसंद आए तो एंगेज ज़रूर होइएगा उसके अंदर। दोस्तों मैं अब इसके साथ आपको चाहूँगा कि जाने से पहले एक बार आप मेरा DISCLAIMER ज़रूर पढ़ के जाइए। इस वीडियो को सराहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, all the best, आपका दिन शुभ हो।